नमस्कार दोस्तों, मैं आज आपको शीरी फरहाद की कहानी सुनाऊंगा। शीरी फरहाद फारस की एक कहानी है। इस कहानी को उज़्बेकिस्तान के महान लेखक अलीशेर ने चौदहवीं शताब्दी में खमसा ग्रंथ में रचना की है। कहानी इस प्रकार है। आर्मेनिया के बादशाह की बेटी शीरी बेइंतहा खूबसूरत थी। उसकी तस्वीर देखकर ही पर्सिया के बादशाह खुसरो उस पर फिदा हो गए थे। उन्होंने तुरंत अपने सिपह सालार को शीरी के सामने शादी का प्रस्ताव लेकर भिजवाया। खुसरो का प्रस्ताव जब शीरी को मिला तो उन्होंने भी शादी के लिए हामी भर दी, पर साथ ही एक शर्त रखी। वो शर्त यह कि बादशाह पर्सिया लोगों तथा उसके लिए दूध का दरिया लाकर दें। बादशाह इस बात के लिए राजी हो गए और वे अपने राज्य में ऐसे आदमी ढूंढना शुरू किया जो इस काम को पूरा कर सके। काम के लिए एक आदमी मिल गया और उस शख्स का नाम था फरहाद। बादशाह ने फरहाद को बुलवाया और शीरी से मिलवाया ताकि उसकी सलाह पर फरहाद नहर की खुदाई कर सके। लेकिन खुदा को और मंजूर था। शीरी को देखते ही फरहाद उसका दीवाना हो गया और शीरी से प्यार करने लगा और वह नहर खोदते खोदते शीरी नाम का रट लगाने लगा। एक दिन शीरी जब वह एक दिन शीरी जब वहाँ आई तो फरहाद ने उसे अपने प्यार का इजहार कर दिया, लेकिन शीरी ने उसे झिड़क दिया और वो चली गई। इसके बाद फरहाद को नहर जल्दी खोदने का जुनून सवार हो गया। शीरी का नाम लेते लेते फरहाद ने समय से पूर्व नहर खोद डाली। फरहाद पूरी तरह से फरहाद के इश्क में दीवाना हो गया था। जब बादशाह को यह जानकारी मिली कि फरहाद शीरी का दीवाना हो गया है तो वह आग बबूला हो गया। वह गुस्सा में फरहाद को मारने के लिए तलवार उठा लिया तो उसके वजीर ने रोक लिया और फरहाद को सलाह दी, यदि वह अपनी मेहनत से पहाड़ियों के आर पार सड़क बना देगा तो वह शीरी से उसका निकाह हो जाएगा। वजीर लोग समझ रहे थे, यह काम फरहाद पूरा नहीं कर पाएगा, लेकिन दीवाने फरहाद ने यह शर्त स्वीकार कर ली और अपनी मोहब्बत के खातिर दिन रात काम करके फरहाद सड़क बनाने में लगे रहा। उसकी बेइंतहा मोहब्बत ने आखिर शीरी का दिल जीत लिया। इसी बीच सड़क पूरी होते देख बादशाह घबराया। उसने फरहाद के पास झूठी खबर पहुंचा दी कि शीरी ने आत्महत्या कर ली। यह सुनते ही फरहाद दीवारों पर सिर पटक पटक कर चिल्लाने लगा और अपने सिर पर कुल्हाड़ी मारकर दम तोड़ दिया। जब शीरी को फरहाद की मौत की खबर सुनाई गई, वह दौड़कर उसी जगह पहुंची जहां फरहाद ने दम तोड़ा था और जब उसे बादशाह के छल का पता चला तो उसने महल लौटने से इनकार कर दिया और फरहाद के कदमों पर वो भी दम तोड़ दिया। इन दो अमर प्रेमियों को एक साथ दफन किया गया। आज भी शीरी फरहाद की प्रेम कहानी अमर है। नमस्कार।